Y4D के इंडिया मुव्मेंट कॉन्कलेव में मंच परुपस्तित प्राइड ऑफ इंडिया पद्मश्री योगेश्वर्दत जी, हिमांशु प्रियदर्शनी जी, कृष इराने जी, Y4D के आधार स्तंभ प्रफल निकम जी, यहां पर उपस्तित प्रदमश्री गिरिश प्रभुने जी, श्वेता शालिने जी, उपस्तित सभी मानुभव और सभी बेहनों भाईयों. मैं Y4D को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ, कि पिछले नव वर्षों में, जिस प्रकार से NGO के ख्षेत्र में, एक बहुत ही सकार अत्मक इस प्रकार का कार्य और वैसे ही प्रतिमा, Y4D ने तयार की, और अगर हम मन में चाहे, तो सकार अत्मक परिवर्तन कर सकते हैं, इसको यथारत में लाने का काम Y4D ने किया, प्रफुल जी, मैं आपकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ, बहुत-बहुत चुपकाम नाई देता हूँ. और जैसा हम लोग देख रहे थे कि, विस्तार हुआ है, बीस राज्यों में कार्य चल रहा है, साथ लाग से उपर बेनिफिशरीज आज Y4D के माध्यम से यहां पर हमको दिखाई देते हैं, और अलग-अलग शेत्रों में यह कार्य चल रहा है, और विशेश रूप से कॉर्परेट जगत के साथ, जिस प्रकार से कॉलेब्रेशन करके, बाइफॉरडी ने एक सकारात्मक्ता तयार की है, वो बहुत ही महतोपूर्ण है, हमने इसको इंडिया मुवमेंट कॉनक्लिव कहा है, और आजकर लोग ऐसा कहते हैं कि, इंडिया is an idea whose time has come. यह भारत का मुवमेंट है, और हम भावरत के मुवमेंट के बारे में, भारत के खशन के बारे में जब बात करते है, भारत के समय के बारे में जब हम बात करते है, तो मुझे याद है कि मैं अभी जिपैन गया था और जिपैन में वहां के जो प्रधान मंत्री जी के बाद दूसरे क्रमांग के सबसे बड़े मंत्री है उनके साथ मेरी मुलाकात हुई और सबसे पहले उन्होंने कहा कि मैं आपको और आपके माद्यम से प्रधान मंत्री मोदी जी को और तमाम भारतियों को बधाई देना चाहता हूँ तो मैंने कहा आप बधाई किसले देना चाहते हैं उन्होंने कहा कि जो लुनर मिशन भारत ने किया और चंद्रमा के साउथ पोल पर चंद्रयान को उतार कर जिस प्रकार भारत एक बहुत बड़ी महाशक्ती बना है मैं उसके लिए आपको बधाई देता हूँ और आगे चलकर उन्होंने कहा और ये बधाई इसलिए भी देना चाहता हूँ कि आज से तीन चार साल पहले जापान ने भी ये प्रयास किया था लेकिन हम सफल नहीं हो पाए भारत सफल हुआ इसलिए मैं भारत को बढ़ाई देता हूँ और जिस समय Elonorg Mission हमारा Accomplish हुआ उस समय मैं Japan में ही था और वहां से लेकर आगे के तीन दिन तक मैं जपान में था जिस किसी से मैं मिलता था बोह लुनर Mission के लिए भारत को बढ़ाई देता था मुझे लगता है कि इंडियाज मुवमेंट क्या है इस इंडियाज मुवमेंट आज हम लोग देखते हैं कि पिछले 19 सालों में जिस प्रकार से भारत ने प्रगती की है सबसे महत्व की चीज अगर कोई होगी तो वी हाव बिकम अटाक्स कम्प्लाइंट सोसाइटी चाहे वो कॉर्परेट सेक्टर हो चाहे वो इंडियूज़ बिजनेसेस हो हम लोगों ने हमारे देश में इस प्रकार की विवस्ताय खड़ी की कोई भी ये मानता नहीं था कि भारत में GST सफल हो सकता है इतने स्टेट्स इतनी प्रकार की सरकारे इतने प्रकार के विचार सब एक दूसरे के खिलाव ऐसे समय वन नेशन वन टैक्स ये कैसे होगा और आप में से कईयों को याद होगा कि it was argument of one very big leader who was also former finance minister who used to say that the GST has failed in 40 countries it's never going to succeed in India लेकिन आज हम लोग देखते हैं कि भारत में हमने one market तैयार किया भारत में हमने one tax तैयार किया और आज जिस प्रकार से GST के collection के बाद हम tax compliant society बने और जिस प्रकार से देश के tax collection के numbers grow हुए मैं महाराष्ट के अगर बात करू तो महाराष्ट तो GST collection में top पर है और जिस समय GST का bill मैंने महाराष्ट में इंट्रोड्यूस किया था उस समय लोग यह कहते थे कि महाराष्ट यह तो manufacturing state है हमारा तो नुक्सान होगा लेकिन जो महाराष्ट में वैट अराउंड 75,000 करोर था वो अब करीब 1,35,000 करोर तक कौज गया है और इसलिए मुझे लगता है कि this is India's moment आज भारत में हम लोग चाहे वो GST हो चाहे UPI हो जिस प्रकार का digital एक infrastructure हम लोगों ने तयार किया और digital transactions हम ने तयार किये आज दुनिया में अमेरिका और चाइना को भी भारत ने digital transactions में पीछे छोड़ दिया और आज हम सबजी लेने भी जाते है तो सबजी वाले के पास भी हम digital transaction कर सकते हैं और आपको आश्चर होगा कि जिस समय प्रधान मंत्री जी ने फुटपाथ दुकानधारों के लिए योजना लाई और कोविड के बाद उनको एक प्रकार से खड़ा करने के लिए जो योजनाई उस योजना के बेनिफिशिरीस को मुंबई में एक लाख लोगों को हम लोग एक साथ उनके अकाउंट में पैसा देने वाले थे प्रधान मंत्री जी ने शर्त रखी कि इस कारेक्रम में मैं तभी आऊंगा जब आप इन सब को digital transaction की ट्रेनिंग देंगे और जज़ दिन इनके अकाउंट में पैसा जाएगा उस दिन से street vendors ये जो है ये सारे digital transaction करेंगे और मुझे बताते हुए खुशी होती है कि एक लाख तो हम नहीं कर पाए पर around 75,000 street vendors ने digital transactions को सिखा रहा और उन्होंने उसकी शुरुवात की तो मुझे लगता है कि this is India's moment ये जो एक परिवर्तन देश में हमको दिखाई पड़ता है कि जिस गती के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे आज हम दुनिया की पाचवी सबसे बड़ी अर्थविवस्ता बने और विशेश खुशी हमको इस बात किये कि हमको लूट लूट कर जिस इंपिरियल ताकत ने अपने आपको एक बड़ी अर्थविवस्ता के रूप में तयार किया था उस ब्रिटन की अर्थविवस्ता को भी हमने पीछे चोड़ दिया और उससे भी हम आगे चले गए और जैसा प्रधान मंत्री कहते है कि बैट 2030 वी विल बी थर्ड लार्जेस्ट एकोनॉमी ऑफ वर्ल्ड दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्ताम बनेंगे और मुझे यह लगता है कि आज जिस समय हमारे युवाओ को मैं देखता हूँ एक बहुत बड़ा ट्रांस्फर्मिशन हमारी युवाओ शक्ति ला रही है यह वाइफॉरडी इस यूथ फॉर डेवलोपमेंट और यह जो युवाओ हमारा है आज जिस प्रकार से वो इनोवेट कर रहा है आज हम लोग देखते हैं कि स्टार्टप की जो एकोसिस्टिम है इसमें भले ही स्टार्टप्स यह इनक्यूबेट मुंबई पुना जैसे बड़े शहरों में होते होंगे पर इसमें 60 प्रतिशत लोग यह टियर 2, टियर 3 सिटी से आते हैं या गाओ से आते हैं और अपने इनोवेशन के आधार पर एक नई एकोसिस्टिम वो तयार करते हैं और जिसके करण्ड लोगों के जीवर में भी एक बदला होता है और Employment मांगने की जगह Employment Creators के रूप में यह युवा इस स्टार्ट अप इकोसिस्टिम में काम करते हुए हमको दिखते हैं और आज महाराष्ट रहे तो Startup Capital है क्योंकि देश में सबसे ज़्यादा रेजिस्टर्ट स्टार्ट अप यह महाराष्ट में है देश में सबसे ज़्यादा Unicorns यह महाराष्ट में है तो मुझे ऐसा लगता है कि जब इस युवा शक्ति की उडान को मैं देखता हूँ तो मुझे विश्वास होता है कि जो सपना हमारा है महाराष्ट को ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी करने का या देश को 5 ट्रिलियन एकोनोमी करने का वह हम निश्ची तुरूप से सफल कर पाएंगे लेकिन यह सारी चीज़े जब हम लोग एक प्रस्पेक्टिव में देखते है आज दुनिया में चर्चा चल रही है कि एक समय था पिछले 30 सालों तक चाइना ने फैक्ट्री ओफ वर्ल्ड का काम किया चाहे वो USA हो चाहे वो जपैन हो चाहे वो European countries हो सभी का investment चाइना में बढ़ा और दुनिया के लिए करीब 30 to 40% of वर्ल्ड's manufacturing ये चाइना में तयार हुआ और एक प्रकार से दुनिया को चाइना ने अपने supply chain में इस प्रकार से जकड़ा कि COVID के समय जब ये supply chain disrupt हुई और जिस समय हम सभी लोग जानते कि COVID का वाइरस तयार का हुआ बवान वाइरस है और उसके बाद दुनिया के बिजनेसेस को ये ध्यान में आया कि अब केवल चाइना के supply chain के भरोसे हम नहीं रह सकते और हम लोगों को diversify करना होगा और उसके बाद इस विचार को लेकर चाइना प्लस वन इस policy को लेकर लोग बहार निकले और initial exodus जो था वो साउथी स्टेशन कंट्रीज में गया और कुछ अधर कॉंटिनेंट्स में भी वो गया लेकिन मेजर साउथी स्टेशन कंट्रीज में गया लेकिन एक बात याद रखिए कि जब समुद्र से पानी निकलता है तो उसको तालाब अपने में समाहित नहीं कर सकता और आज परिस्तित यह है इन सारी कंट्रीज में human resource का shortage हो आए energy का shortage हो रहा है और अलग-अलग प्रकार के social problems कड़े हुए क्योंकि इतने बड़े पैमाने पर इस manufacturing sector को या यह सारे technology businesses को accommodate करने की ताकत ही उनकी नहीं है और अब दुनिया को यह लगता है कि यह सारा exodus accommodate कोन कर सकता है तो यह केवल भारत कर सकता है ऐसा सब का मानना है और इसलिए बड़े पैमाने पर दुनिया के सारे manufacturing हो, technology business हो, industry 4.0 हो यह सारे आज भारत में आ रहे है आना चाहते और मैं दुनिया में कई देशों में गया तो इक renewed इस प्रकार का लोगों का sense मुझे दिखाई पड़ता है कि हमको भारत जाना है और एक confidence भी दिखता है क्योंकि भारत एक tax complaint society के रूप में उनको दिखाई पड़ती है भारत एक law abiding society के रूप में दिखाई पड़ती है भारत एक जहां पर हम business करेंगे तो हमारे business को कोई आज नहीं आएगी क्योंकि यहां democracy है इस प्रकार के भावना लोगों में दिखती है तो मुझे लगता है कि यह moment है भारत का जो आज हम लोगों ने अच्यू किया है लेकिन जहां यह सारे आउसर है जहां यह सारी संभावनाए है वही पर जिम्मेवारी भी हमारी बड़ी है क्योंकि आज जिस समय बदलती हुए अर्थविवस्ता में relevant रहने का सवाल आता है उस समय इस अर्थविवस्ता के अनुरूप मानव संसाधन तयार करना यह बहुत महतुपूर्ण है एक प्रकारक से कोशल्य प्रशिक्षित मानव संसाधन स्किल्ड मैन पावर स्किल्ड यूमन रिसोर्स यह तैयार करना यह हमारी जिम्मेदारी है और आज मुझे बहुत खुशी है कि हमारे सारे कॉर्परेट्स इस बात को समझ रहे है आज वाइफॉरडी जैसी हमारी एंजियोज होंगे और यहाँ पर जिन कॉर्परेट्स का हमने सनमान किया यह कॉर्परेट्स होंगे यह सारे लोग साथ में आकर आज कॉशल विकास होगा इस क्षेत्र में हम लोग काम कर रहे है बड़े पहमाने पर स्किलिंग चल रही है जैसे अभी कोका कोला की ओर से बताया गया या फिर टाटा की ओर से बताया गया कि हम लोग 30,000 लोगों को ट्रेन कर रहे हैं क्योंकि आज देश में अगर हम लोग देखे आप किसी भी युवा को पूछिए तुम्हारा प्रोब्लेम क्या है वो कहता है जी मुझे कोई न कोई जॉब चाहिए जॉब मेरा प्रोब्लेम है आप किसी भी इंडस्ट्री को पूछिए आपका प्रोब्लेम क्या है वो को पुलते हैं यार लोग ही नहीं मिलते हैं हम लोग को लोग चाहिए आप लोग दीजिए तो इसका मतलब है कि जॉब्स भी है जॉब सीकर्स भी है लेकिन इनके बीच एक डिसकनेक्ट है और यह डिसकनेक्ट है स्किल डेवलप्मेंट का स्किल्स का कौशल का और इसको पाटना यह बहुत ज़रूरी है और इसके लिए आज जिस प्रकार से हमारे देश में चाहे वो नई शिक्षा नीती हो चाहे हमारी स्किल्स काउंसिल हो इन्होंने जिस प्रकार से विवस्ताएं खड़ी की है इन विवस्ताओं में हम लोग स्किल्स का महत्व समझ रहे है इसके लिए कोई तीन साल, पात साल, दस साल की पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है जिस समय हमारा जो श्रम होता है और हमारा जो श्रमिक होता है इन दोनों को एक प्रकार से मान्यता मिलती है उस समय आप क्या पढ़े है आपके पास क्या डिग्री है यह माइनी नहीं रखती हम उस प्रकार के वर्ल्ड में उस प्रकार की दुनिया में इंटर कर रहे है डिग्री तो हमेशा माइने रखेगी पढ़ाई तो हमेशा माइने रखेगी लेकिन उसके साथ साथ employability के लिए हम पढ़े भी है पर हमारे पास skill नहीं है मुझे याद है आज की परिस्थी नहीं पर 10-15 साल पहले जिसमें NASCOM ने हमारे देश के engineers का करीब मुझे लगता है 2010 की बात होगी एक सर्वे किया था और उस सर्वे में उन्होंने कहा था कि भारत में अगर 100 engineers तैयार होते है तो केवल 25 employable है 75 employable ही नहीं है इसलिए हम उनको engineer की नोकरितों नहीं दे सकते तो मुझे लगता है क्योंकि हम लोग पढ़ रहे थे लेकिन skill नहीं पा रहे थे ultimately पढ़ाई के साथ-साथ अगर ground पर जो उसका applied उपयोग है वो अगर हमको नहीं पता है और आज भी इतने सरकारी ITI है इसमें से एक भी बच्चा ITI से निकलने के बाद खाली नहीं रहता है सबको employment मिलती है सबको नोकरिया मिलती है क्योंकि उन्होंने skill acquire किया है और इसलिए मुझे यह लगता है कि आज हम जब एक बहुत बड़ी अर्थव़स्ता के और जा रहे है तो हमारे corporates को और हमारे NGOs को मिलकर हमारे युवा शक्ती को हम कैसे skill दे पाए आज उसका विचार हमको करना होगा आज हम लोग देखते हैं कि हमारे देश में विशेश रूप से खेती किसानी करने वालों की संख्या बढ़ी है और आज हम start-ups देखे तो around 40% start-ups यह farm sector में आ रहे हैं लेकिन उतनी तेजी से farm sector में हम skill नहीं दे पा रहे हैं वहाँ पर हमको skilling करना होगा क्यूंकि धिरे धिरे हमारा जो कृशी का क्षेत्र है इसमें हम लोग unskilled इस प्रकार के मानव संसादन के भरोसे इस क्षेत्रों को हम गती नहीं दे सकते इसको अगर गती देनी है तो इसमें आधुनिक्ता लानी पड़ेगी इसमें भी कौशल ले देना पड़ेगा और हम लोग क्या कर रहे हैं हमारा जो पुराना किसान था वो वज्यानिक था देरे देरे हमने उसकी वज्यानिकता खतमकि और उसको एक रिचूल के रूप में प्रोसेस के रूप में उसको हम लोगों ने डिवलक किया और उसके करण आज एक बहुत बड़ा संकत खेती किसानी पर दिखाई पड़ता है लेकिन इसको दूर किया जा सकता है अगर हम उस क्षेत्र में भी कौशल लाए, उस क्षेत्र में विकास लाए उसमें हम टिकनोलोजी लाए आज हम लोगों ने महाराश्ट में कई प्रोग्राम शुरू किये हैं जिसमें वर्ल बैंक के साथ हम लोग एक कारेकरम करते हैं दस हजार गाओं में हम लोग Agri-Business Societies तयार कर रहें वहां की जो Multipurpose Societies हैं उन Societies को Skills देकर, उनको Finance देकर, उनको Technology देकर, उनको एक प्रकार से Agri-Business Society में परिवर्तित करके किसानों का Market, किसानों के हाथ में देना इस प्रकार की विवस्ता वहां खड़ी करने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है कि यह जो सारे प्रयास है इन प्रयासों में आज हमारा corporate sector और हमारे NGOs इनके बहुत महत्वपुर्ण भूमिका है मैं हमेशा कहता हूँ जिसमें हमने village social transformation शुरू किया उसमें मैंने कहा था कि सरकार की scheme तो चलती है और कई सालों से चलती है लेकिन सरकार की काम करने के गती भी होती है और सरकार की अपनी विवस्ता भी होती है सरकार एक हाती जैसे है यह हाती जल्दी बैठता नहीं है और बैठा तो उठता नहीं है इसलिए यह जो gaps होती है इन gaps को हम कैसे भरे एक flexibility जो चाहिए उसको हम कैसे भरे और इसलिए जब village social transformation हमने शुरू किया तो हमने NGOs को कहा कि आपके पास technology है आपके पास know-how है आपके पास flexibility है हमारे पास scale है हमारे पास पैसा भी है लेकिन यह जो एक gap है उस gap को आपके technology के माद्यम से और आपके bridge funding के माद्यम से आप भरिये तो हम लोग यह सारे जो social transformation के माइने है उसको बदल सकते हैं लोगों को healthcare हो लोगों को शिक्षा हो लोगों का housing हो लोगों का training हो लोगों का job creation हो यह सारी चीजों में जब सरकार और NGOs और corporate sector यह साथ में आते हैं तो एक ऐसा combination बनता है कि जिसमें scale के साथ professionalism आता है जिसमें पैसे के साथ accountability आती है और इसके करण एक बड़ा परिवर्तन हम सब लोग मिलकर कर सकते वो हमने करके भी दिखाया है तो मुझे लगता है कि आज जब हम लोग corporate का CSR का role और NGOs का role इसके बारे में बात कर रहे है तो मुझे लगता है कि यह जो छोटी छोटी gaps है इसको भरने का काम करना पड़ेगा देखिए सरकार की इतनी योजनाय चलती है फिर भी मुंबई से 100-800 किलोमेटर पर पालगर में आज भी हमको malnutrition देखने को मिलता है इसके लिए सरकार के बास पैसा नहीं ऐसा नहीं है पर वहाँ पर जब हम malnutrition का analysis करते है तो आपका आश्र होगा कि 19 साल की मा का पाचवा बच्चा होता है मा भी माल नरिष्ट होती है और बच्चा भी माल नरिष्ट होता है अब ये चीज़े सरकार की योजनाओं से नहीं बदल सकती है सरकार पैसा प्रोवाइड करेगी सरकार उसमें पोशन आहार प्रोवाइड करेगी और चार योजनाय सरकार चिलाएगी लेकिन इसके साथ साथ एक जो कनेक्ट होता है आज हमारे गिरिश प्रभुने जी यहां पर बैठे पारधियों के लिए सरकार ने कई योजनाय बनाई लेकिन योजनाय यशेश भी नहीं हुई क्योंकि जब तक इसको human touch नहीं मिलता और यह human touch कोन दे सकता है? यह human touch दे सकते NGOs और इन NGOs को मदद कर सकते corporates और इसलिए मुझे लगता है कि जब हम लोग एक mission के रूप में इसको हाथ में लेते हैं तो एक बहुत बड़ा परिवर्तन हम लोग कर सकते हैं और आज मुझे बहुत खुशी है कि Y4D ने ऐसे कई initiatives हाथ में लिए और इन initiatives के माध्यम से लोगों के जीवन में बदलाव लाने का प्रयास किया आज हमारे जो corporates है वो अच्छा करना चाहते हैं लेकिन उनको credible NGOs नहीं मिलते हैं कई बार ये भी प्रशना है कई corporates मुझे कहते हैं कि हमने जिनके साथ partnership की उन्होंने हमारा बंटा डार कर दिया इसलिए credibility वाले partners जिनको photo of वाले NGOs ने जो लोग जाकर काम करना चाहते हैं एंजियोस और मुझे खुशी है कि इसी प्रकार के एंजियोस में आज हमारे youth for development y4d का शुमार होता है समावेश होता है और मेरा विश्वास है मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगी कि हमारे इंजियोस सेक्टर में जिनोंने एक प्रकार से monopolize किया था ऐसे लोगों ने इंजियोस सेक्टर में जिस समय बड़े पहमाने पर सफाई के कानून बने तो उसको बहुत विरोध किया और जिसका उलेख प्रफुल ने कहा यहने स्वयम यह देखा कि जब भी कोई विकास का प्रकल्प होता है तो दुसरे प्रस्पेक्टिव होता है और उस दुसरे प्रस्पेक्टिव को भरना ही चाहिए लेकिन जब ये ध्यान में आता है कि this is not the other perspective, ये तो एक प्रकार से business है, आंदोलन जीवी लोगों का business, ये जब ध्यान में आता है और वही लोग हर जगह दिखते हैं, उनके account में अलग अलग जगह से पैसा आ रहा है, तब मन में शंका पैदा होती है कि भारत जिस गती से प्रगती कर रहा है, तो भारत की प्रगती से दुनिया तो खुश नहीं होगी, भारत ही खुश होगा क्योंकि जब हम प्रगती करते ज लोग और बहुत देश यह चाते कि भारत की प्रगती की यह जो गाड़ी है, इसको कैसे रोका जाए, और फिर ऐसे लोग बहुत फ्लैशी नेम के एंजियोज और उनके अगर हम विजन और मिशन देखें तो ऐसा लगता है कि मानाउता को यही बचा सकेंगे, लेकिन उनके क कारिया अगर हम देखेंगे, तो धैन में आता है कि उनका कारिया एक ही है भारत के विकास को रोकना, और इसलिए ऐसे लोगों को रोकना यह ज़रूरी है, आज इस बात में कोई दोराई नहीं हो सकती, कि अगर हम विकास में सस्टेनेबिलिटी नहीं लाएंगे, तो मानाउ ताके सामने बहुत बड़ा प्रश्ण खड़ा होगा, और खड़ा हो चुका है, सस्टेनेबिलिटी के आवशक्ता है ही, सस्टेनेबिलिटी के सिवाए हम आगे बढ़ ही नहीं सकते, लेकिन सस्टेनेबिलिटी का अपना डिफिनेशन तयार करके, और हमारी शर्तों पर आज आगे बढ़ते समय सस्टेनेबिलिटी के साथ आगे बढ़े और कई बार जो दुसरा प्रोस्पेक्टियु होता है वो सही होता है और ऐसे समय सरकार के रूप में दो कदम पीछे लेने में हम कोई अपशिच्छ नहीं मांते हम अपनी हार नहीं मांते हम पीछे लेते हैं और इसलिए मुझे लगता है कि यह जो इंडियाज मुमेंट है इसको अगर हमको कैप्चर करना है और देखिए मुमेंट हर समय के लिए नहीं है प्रधान मंत्री जी ने 2047 की बात किये 2047 इंडिया हैस टू बी डेवलप्ट निशन और यह क्यों कहा है हमारा डेमोग्रेफिक एडवन्टेज यह 2035 में पीक पर होगा उसके बाद भी आगे 15-20 साल उसका फाइदा हमको होगा लेकिन उसके बाद हम लोग जिस प्रकार से आज डेवलप्ट एकोनॉमी इसकी परिस्तिती है वहाँ एजिन पॉपुलेशन बढ़ रही है एक साइकल है इस साइकल में आज हमारा समय है और जब हमारा समय है ऐसे समय अगर हम लोग ने उस समय को खो दिया छोटी छोटी चीजों में उलच कर हमने अगर इसको खो दिया तो भारत के अंतिम व्यक्ति का विकास हम नहीं कर पाएंगे भारत के विकास की संकल्पना को परिकल्पना को हम पूरा नहीं कर पाएंगे इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ यही वो समय है कि जब हमको दृड़ता के साथ आगे बढ़ना होगा समाज और देश की भावना को जागुर्थ रखते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा और अपना करता हुए क्या है अधिकार तो सबको पता है लेकिन अपना करता हुए क्या ह इसको समझ कर आगे बढ़ना पड़ेगा तो निश्चित रूप से उस भारत की जो संकलपना हमने देखी है कि जो भारत विश्व में एक ऐसा देश जो विश्व को दिशा दे रहा है ऐसा भारत हम तयार कर पाएंगे मैं फिर एक बार Y4D को बहुत बहुत शुबकामना दे देता हूँ ऐसा ही आपका काम चलता रहे आपकी प्रगती चलती रहे इन शुबकामनाओं के साथ जैहिन जै महाराश्टा